नमस्कार दोस्तों, जिस चीज़ का भय लगातार बना हुआ था वह घटना अब प्रारंभ हो गई है, अर्थात रूस और यूक्रेन के मध्य युद्ध प्रारंभ हो गया है। अगर बात करें समय की तो भारत के समय अनुसार सुबह नौ बज के पैंतालीस मिनट पर रूस के द्वारा यूक्रेन की सीमाओं पर मिलिट्री ऑपरेशन शुरू कर दिया गया था, जिसका ऐलान रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के द्वारा किया गया था, जिसमें उन्होंने कहा कि रूस और यूक्रेन के युद्ध को अब और नहीं टाला जा सकता है, इसलिए रूस की सेना यूक्रेन के खिलाफ एक स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन लॉन्च कर रही है। उनके मुताबिक इस ऑपरेशन का लक्ष्य पूर्वी यूक्रेन के हिस्सों दोनेत्स्क और लुहांस्क में मौजूद यूक्रेनी सेना को पीछे हटाना है। इसके साथ ही रूसी राष्ट्रपति ने यह भी साफ कर दिया कि इस सैन्य अभियान का मकसद यूक्रेन पर कब्जा करना नहीं है। बात करें दोनेत्स्क और लुहांस्क की तो यूक्रेन के इन दोनों राज्यों को रूस ने 21 फरवरी को ही स्वतंत्र घोषित कर दिया था। यदि बात करें युद्ध के कारणों की तो हम जानते ही हैं कि यूक्रेन nato का मेंबर बनना चाहता है, जबकि रूस इसका विरोध कर रहा है। काफ़ी सारी इंटरनेशनल न्यूज़ एजेंसीज के अनुसार यूक्रेन के कई सैन्य ठिकानों पर हमले किए गए हैं तथा कुछ अन्य प्रमुख स्थानों जैसे कि यूक्रेन की राजधानी कीव, ओडेसा, हार्किव, दोनेत्स्क में लगातार हमले हो रहे हैं। इन सब के बीच यूक्रेन के अधिकारियों ने कहा कि राजधानी कीव पर क्रूज एवं बैलिस्टिक मिसाइल से भी हमले किए जा रहे हैं। इनके मुताबिक कीव एयरपोर्ट को खाली करा दिया गया है। साथ ही यूक्रेन में मार्शल लॉ लगा दिया गया है। इंडिया टुडे के मुताबिक यूक्रेन के बॉर्डर पर लगभग दो लाख रूसी सेना तैनात है, जो कि क्रीमिया, दोनेत्स्क और लुहांस्क के रास्ते यूक्रेन में दाखिल हो रही है। रूस की कार्यवाही के बीच यूक्रेन ने बड़ा दावा किया है कि उसने रूस के छः फाइटर प्लेन और एक हेलीकॉप्टर को मार गिराया है। साथ ही लगभग पचास से अधिक रूसी सैनिकों को मार गिराया है। सैन्य अधिकारियों के मुताबिक ये कार्रवाई पूर्वी यूक्रेन में की गई है। इस तनाव के बीच यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर ज़ेलेंस्की टीवी पर लाइव आकर युद्ध को रोकने की भावुक अपील भी की है और उनके द्वारा पुतिन को फ़ोन करने पर जवाब न मिलने की भी बात कही गई है। साथ ही उन्होंने भी पुष्टि की है कि यूक्रेन की इमारतों और सैन्य प्रतिष्ठानों को निशाना बनाए जाने लगा है। फिर उन्होंने रूसी सरकार को संदेश दिया कि अगर हमारा देश हमसे छीनने की कोशिश होती है, हमारी आज़ादी, हमारे बच्चों की ज़िंदगी छीनने की कोशिश होती है तो हम अपना बचाव करेंगे। जब रूस हम पर हमला करेगा तो हमारा चेहरा देखेगा, पीठ नहीं। इन सभी घटनाओं के बीच यूनाइटेड नेशन और अमेरिका के राष्ट्रपति द्वारा किए गए ट्वीट्स को भी हम आपके साथ साझा कर रहे हैं। अगर एक नज़र हम इस घटना के दुष्परिणामों पर डालें तो हम यह पाते हैं कि शेयर मार्केट पूरी तरीके से टूट गया है तथा क्रूड ऑयल सौ डॉलर से अधिक की कीमत प्रति बैरल हो गया है। यदि बात करें भारत की तो भारत ने यूएन में अपनी प्राथमिकता बताते हुए कहा कि हमें अपने देश के नागरिकों को सर्वप्रथम सुरक्षित लाना होगा तथा यदि ये दोनों देश स्वयं समझौता कर लें तो यह सबसे अच्छा होगा। अब अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने जी सेवन की मीटिंग बुलाने को भी कहा है। अब देखना यह है कि यदि nato इस युद्ध में शामिल हुआ तो तृतीय विश्व युद्ध प्रारंभ होगा या नहीं, जिसके कयास इतने दिनों से लगाए जा रहे हैं।